असलाम अलेकुम माई यूटूब फैमली वेलकम बेक टू माई चैनल वेलकम बेक टू अनदर व्लॉग क्या हालें जी आप सब के आई होप सब ठीक ठाक हूंगे मैं भी बिल्कुल ठीक हूं चलें जी व्लॉग को स्टार्ट करते हैं तो यहां पे सबसे पहले मैं अपने हैं तो ओर्स के साथ जो है काफी अच्छी लगती है तो बस मैं इनको जो है वो कट करके थोड़ा से डाल दूंगी और एक जो है मैंने खजूर भी डाल दी थी और बस ऊपर से मैं थोड़ी सी हनी डाल दूंगी तो हमारा हेल्दी सा जो ब्रेक फास्ट हो रड़ी हो फील बनानी थी कुछ रहांगारी थी और साथसा तुमकर मुझे भी थोड़ा सा जो मैं आर आ पर लिस्ट वगरा बनानी थी क्यूंकर रमजान में थ्क आई बना रह गया है तो मुझे जो-चॉरा सा घी ताम रहा है तो बस मुझे जो-जो काम करने और जो-जो चीज़े इस पूद्या बनाना है तो इन सारी चीजें की में लिस्ट बना लूँगा तो इस तो थोड़ सी आसानी हो जाएगी मुझे अच्छा आप लोगों में से काफी सारे लोगों ने जो है वो अभी से मतलब तैयारी जो है वो कर दी है काफी सारे लोगों ने जो है वो फ्रीजर की जो जो चीजें उन्होंने बनानी होती है चट्निया वगरा और समोसे रोल काफी लोगों ने जो है वो पहले से तैयारी कर है लेकिन मैं अभी थोड़ी सी क्लीनिंग वगरा पे ध्यान दे रही हूं थोड़ा सा अपनी घर को क्लीन करूंगी उसके बाद बस जब थोड़ी दिन रह जाएंगे रमजान में तो बस उससे पहले में बना लूगी क्योंकि मुझे इतनी ज्यादा चीजे नहीं बनानी है त किस ने तयारी पूरी कर भी दी है तो कमेंट सेक्शन में जबर बताईएगा अच्छा यहां पर मैं अपनी लिस्ट में जो जो चीजे मुझे करनी है वह में लिखती चाहरी थी अच्छा बाद रफा ऐसा होता है काफी सारी चीजें जो है वह दिमाग में चल रही होती है ल जो है लिस्ट अगर भी बन चुकी थी और अब भी मेरे पास थोड़ सा टाइम था शाम के टाइम पे तो फिर मैंने सुचा मैं केक बना लेती हूं मैं काफी दिनों से नहीं बनाया था तो यहां पर मैं टी केक बना रही हूं तो मैंने यहां पर अंडे ले लिए हैं तो जादा सही रहते हैं तो मेरे पास यह एक्स्टा पैकेट पड़ा था तो मैंने वहां से अंडे ले लिए थे और बस इनको मैं एच्छे से पहंट लूँगी और इसमें मैं डालूंगी को कॉनट शुगर अचा सिंपल सी रेसिपी इसकी लेकिन इसमें मैंने बस एक चीज ज यहां पर डाल रही हूं को कॉकनट शुगर और इसका इसकी वज़ा से थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा और इसका जो टेस्ट है वह भी थोड़ा सा डिफरेंट होता है और यह जो है ना को कॉकनट शुगर इतनी ज्यादा मीठी नहीं होती तो उसके बाद मैं यहां पे बटर मैंने मेल्ट कर लिया था तक्रीबन एक कप तो वह मैं डाल दूंगी बस इनको मच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें मैं डाल दूंगी वनीला एसंस डाल दूंगी और साथ ही में थोड़ा सा यहां पे जो एक स्वीटनर होता है तो यह मैं आपको दिखा रही हूं यह भी जो है ना मतलब इस स्वीटनर यूज होता है डिक जाफ्ट लिखा हुआ है तो यह में थोड़ा सा डाल दूंगी क्योंकि कोकनट शुगर इतनी मीठी नहीं होती तो यह मतलब शुगर की जगह पे यूज होता है तो वह मैंने एट कर दिया और बस अब मैंस में जो ह करूंगी यहां पर मैं करूंगी थोड़ी सी सिन्नमन अच्छा से जए ना केक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो वह भी मैंने एट कर दी थी और साथी में थोड़ा सा मिल्क अट करूंगी तो बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और आप चाहें तो लेक्टर भी यू 45 मिनिट्स में रेडी हो जाएगा तो यह देखें जी हमारा केक जो है वो बिल्कुल डेडी हो गया था और मैंने इसको थोड़ी दे ठंडा गिया था और बस में इसको जो है वो पीसिस में कट कर दूंगी यह देखें इसका इस तरह से कलर आया था अच्छा मुझे जो है ना वो चाय के साथ अच्छे लगते हैं हस्बंड को भी अच्छे लगते हैं तो बस मैं ट्राय करती रहती हूं तो बस केक रेडी हो गया था अच्छा जी उसके बाद मैंने जो है डिनर बनाना स्टार्ट कर दिया था तो डिनर में मैंने बनाई थी चन्ने की बिर्यानी तो बि अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हम लोग अपना डिनर इंज्वाइब करेंगे तो बस जी आज की वीडियो यहीं तक की थी आज का व्लॉग यहीं तक था आई होप आप लोगों को अच्छा लगाऊगा अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दिया करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें मैं मिलूंगी आपको फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलहाफिज बाई टेक कियर